Welcome back dear friends, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। मैं आज बात करूंगा आपसे syllogism के बारे में, और इसको देखिए हिंदी में कहते हैं न्याय निगमन। तो पहले बेसिक से स्टार्ट करते हैं, कैसे इसको सॉल्व करेंगे, फिर धीमे धीमे करके आगे क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, पहला पॉइंट अगर दिया जाए आपको कि सभी ए बी हैं, सभी ए बी हैं, आप मान लीजिए कथन में दिया जाए सभी ए बी हैं, तो देखिए उसका चित्र कैसे बनेगा। ये सभी ए हैं जो कि बी हैं, इस तरीके से, ठीक है। तो कौन-कौन से निष्कर्ष इसमें सत्य होंगे ये आज हम देखते हैं। तो सभी ए बी है, तो इसमें देखिए कौन सा सही होगा निष्कर्ष, कुछ बी ए है, ये निष्कर्ष सही हो जाएगा। दूसरा निष्कर्ष कौन सा सही होगा, कुछ ए बी है, ये दोनों निष्कर्ष इसके सही होंगे। क्यों होंगे देखिए जरा ध्यान से कि सभी ए बी हैं तो कुछ, देखिए ये वाले की अगर बात करें, ये पहला निष्कर्ष है और ये दूसरा निष्कर्ष है, तो कुछ बी ए है, देखिए कुछ पार्ट जो बी का इसमें है आ रहा है ए में, तो इसलिए ये सत्य हो जाएगा कि कुछ बी ए है। अब अगर दूसरे निष्कर्ष की बात करें, देखिए सभी ए के जो है बी हैं, तो कुछ भी, कुछ ए बी भी हो सकते हैं, ठीक है, इसलिए ये दूसरा वाला भी हमारा सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं दूसरे पॉइंट पे। पहला कथन ये था, दूसरा कथन क्या है, दूसरा कथन देगा कि कोई ए बी नहीं है, तो उसका चित्र देखना कैसे बनेगा, कोई ए बी नहीं है, ठीक है, तो ये कैसे बनेगा, तो ए अलग होगा और बी अलग होगा, तो जो कि ए का पार्ट बी में नहीं होगा और बी का पार्ट ए में नहीं होगा। तो अगर इसमें कहा जाए कौन सा निष्कर्ष इसमें सही होगा, कौन कौन से इसमें निष्कर्ष देखते हैं कि कुछ बी ए नहीं है, तो ये भी सही हो जाएगा। दूसरा क-, कौन सा सही हो सकता है, सभी बी ए नहीं है, तो ये वाला भी सही हो जाएगा। जब ए बी में नहीं है तो ये भी सत्य हो जाएगा कि भाई सारे बी जब ए नहीं हो सकते तो कुछ बी ए भी नहीं हो सकते, ऐसे ही सभी बी ए नहीं हो सकते, ठीक है। ये दोनों निष्कर्ष आपके सही हो जाएँगे। अब तीसरा कथन देखते हैं कौन सा है। तीसरा देगा मान लीजिए कुछ ए बी है, तो इसका चित्र कैसे बनेगा कि ए का कुछ भाग बी में होगा, ए ये है, बी ये है, तो ये देखिए ये वाला पार्ट कुछ ए बी है, तो अगर कह दिया जाए कुछ बी ए है तो वो भी सही हो जाएगा। अगर कह दिया जाए कुछ ए बी है तो देखिए जो कथन में है वो तो सही सही हो गई होगा, लेकिन कुछ बी ए है तो ये भी सही होगा। लेकिन कौन सा सही नहीं होगा ये हम देखते हैं इसमें कि अगर कह दिया जाए कुछ ए बी है या कह दिया जाए कुछ ए बी नहीं है। देखिए गलती कहाँ पे होती है कि देखिए इसमें कथन में दिया गया कुछ ए बी है, तो हम लोग ये मान लेते हैं कि कुछ ए बी नहीं होंगे, जबकि बात अगर पॉजिटिव है, बात अगर पॉजिटिव की हो रही है कि मतलब इसमें कहीं भी कथन में निष्कर्ष ना दिया जाए, कथन में अगर नेगेटिव ना दिया जाए तो पॉजिटिव केस में क्या होता है, बात अगर पॉजिटिव है, पॉजिटिव का मतलब ये होता है कि कथन में कहीं नेगेटिव बात नहीं की गई हो, तो हमेशा क्या होता है, निष्कर्ष नहीं वाला हमेशा गलत होता है। जब तक इसमें पॉजिटिव केस चल रहा है कथन में, कथन में जब तक पॉजिटिव केस चलता है तो निष्कर्ष में अगर नेगेटिव आ जाए तो वो हमेशा गलत करेंगे हम लोग, ठीक है। अब चौथा कथन क्या बन सकता है इसका, चौथा बनेगा कथन केवल ए बी है, तो इसका चित्र कैसे बनेगा। देखिए जब बात केवल की आ जाए तो केवल ए बी है तो उसका उल्टा क्या होता है कि सभी बी ए हैं। इसका मतलब ये होता है कि सभी बी ए हैं। अगर सवाल में केवल लगा है कि केवल ए बी है तो इसका उल्टा कर दीजिए कि सभी बी ए हैं, ठीक है। तो ये आई होप कि ये समझ में आ गया होगा आपको। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। आइए इस क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या कह रहा है कि सभी डेस्क मेज हैं। और दूसरा क्या कह रहा है कथन, सभी मेज कुर्सियाँ हैं, कुछ कुर्सियाँ सोफे हैं। तो ये निष्कर्ष उसने पूछे कि कौन सा सही है कौन सा गलत है इसमें, ठीक है। तो अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए एक के बाद एक जोड़ते चलेंगे इसमें, ठीक है। तो सभी डेस्क मेज हैं, तो इसका फिगर कैसे बनेगा, ये हो गया डेस्क, ये क्या है, मेज है। तो सभी डेस्क मेज हैं, मतलब सभी डेस्क मेज के अंदर आती हैं। सभी मेज कुर्सियां हैं, तो सारी जो मेज हैं वो क्या हैं, कुर्सियां हैं, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। अब क्या कह रहा है कि कुछ कुर्सियां सोफे हैं, तो जो कुछ कुर्सियां हैं, देखिए ये कुछ पार्ट क्या है, सोफे में है, ठीक। अब ये आपने चित्र बना लिया। अब देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। पूछा गया है कि कुछ सो, सोफे डेस्क हैं, सोफे इधर हैं और डेस्क कहाँ है, यहाँ पे। तो देखिए कोई रिलेशन दिख रहा है, जब कोई रिलेशन ना दिखे तो वो बात गलत हो जाती है, ठीक है। कुछ सोफे डेस्क हैं, जब किसी के बारे में रिलेशन नहीं पता है तो क्या करेंगे, ना उसके लिए हाँ बोलेंगे ना उसके लिए ना बोलेंगे। इसलिए जब कह रहा है कि कुछ सोफे डेस्क हैं तो ये भी बात गलत हो जाएगी। अगर कह देता कुछ सोफे डेस्क नहीं है तो ये भी बात गलत हो जाती, ठीक है। अब अगला देखिए, अगला निष्कर्ष क्या है, कुछ कुर्सियाँ डेस्क हैं, कुछ कुर्सियाँ डेस्क। देखिए जब बड़े से छोटे में जाएगा तो कुछ सही हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि जो कुर्सियों का इतना जो पार्ट है वो डेस्क के अंदर आ रहा है, इसलिए कुछ कुर्सियाँ डेस्क हो जाएंगी, ठीक है। कुछ मेज डेस्क हैं, कुछ मेज डेस्क हैं, तो ये भी बात सही हो जाएगी, क्योंकि मेज के अंदर डेस्क है इसलिए कुछ पार्ट जो है मेज का डेस्क में आ रहा है। तो ये बात, तो कौन कौन से निष्कर्ष सही हो गए, दूसरा और तीसरा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो देखिए ज़रा क्या कह रहा है ये, सभी पेपर लकड़ियां हैं, सभी पेपर लकड़ियां हैं। तो यहाँ देखिए सभी पेपर, जो पेपर है वो क्या है, लकड़ियां हैं, ठीक। कुछ लकड़ियां धातु हैं, तो कुछ लकड़ियां जो हैं वो धातु हैं, ठीक है। सभी धातुएं गिलास हैं, तो सभी धातुएं हैं वो क्या हैं, गिलास हैं।
देखिए, इसमें अगर आपको क्वेश्चन अगर सॉल्व करना है तो चित्र बनाना सीखना पड़ेगा आपको, ठीक है। सभी के लिए कैसे बनता है, कुछ के लिए कैसे बनता है, ये आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और वीडियो को बार बार देखिए तो इससे ये है कि आपको प्रैक्टिस में आ जाएगी वो चीज़ें, ठीक है। अब ये देखिए, ये बन गया चित्र। अब देखना सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है। जैसे कुछ गिलास लकड़ियाँ हैं, तो अब देखिए कुछ जो गिलास का भाग है वो लकड़ियों में आ रहा है कि नहीं आ रहा। देखो ये वाला पार्ट आ रहा है, ये वाला पूरा, ठीक है। तो देखो लकड़ियों में आ रहा है, इसलिए कुछ गिलास लकड़ियाँ हैं, तो ये पहला क्वेश्चन सही हो गया, इसका निष्कर्ष पहला। कह रहा है कुछ गिलास धातुएँ हैं, तो देखिए जब बड़े से छोटे में जाएंगे तो कुछ लग जाएगा, तो सही है, ये भी बात सही हो गई, क्योंकि देखिए ये जो धातु का पार्ट है वो गिलास के अंदर है, इसलिए कुछ भाग जो धातु गिलास का है वो धातु में आ जाता है, ठीक है। तो ये दूसरा भी निष्कर्ष आपका सही हो गया, इसमें दोनों निष्कर्ष सही होगा। बात आती है अगले क्वेश्चन में, देखिए क्या कह रहा है, सभी लिपिक अधीक्षक हैं, तो जो लिपिक हैं अधीक्षक हैं, सभी अधीक्षक प्रबंधन है, तो ये देखिए सभी अधीक्षक जो है प्रबंधन है, ठीक है। फिर सभी प्रबंधन पर्यवेक्षक हैं, ठीक। अब ये आपका चित्र तैयार हो गया। अब जो निष्कर्ष पूछे गए हैं इसमें, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो क्या कह रहा है, सभी पर्यवेक्षक लिपिक हैं, जो सभी पर्यवेक्षक हैं लिपिक हैं। देखिए ये देखिए, अगर मान लीजिए ये पूरा बड़ा पार्ट पर्यवेक्षक है, तो क्या वो छोटे भाग में आ सकता है? लिपिक में नहीं आ सकता, इसका कुछ भाग लिपिक में आ सकता है, इसलिए सभी पर्यवेक्षक लिपिक नहीं है, ये बात है, क्योंकि सभी पर्यवेक्षक लिपिक हैं पूछा गया है, तो ये नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए ये बड़ा पार्ट जो है छोटे में कभी नहीं आ सकता, कुछ पार्ट आ जाएगा, है ना। जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक जग में पानी और एक गिलास में पानी, तो क्या पूरे जग का पानी गिलास में आ सकता है? नहीं आ सकता, लेकिन एक गिलास का पानी जग में जा सकता है, ठीक है। अगर जग थोड़ा सा भरा हुआ है तो गिलास में पानी आ सकता है, इसलिए इसका थोड़ा सा भाग लिपिक हो सकता है। लेकिन कह दे, कह दिया गया क्वेश्चन में कि सभी पर्यवेक्षक लिपिक है, तो ये बात गलत हो जाएगी, क्योंकि ये बड़ा पार्ट है, कभी छोटे पार्ट में हो नहीं सकता। अब बात आती है कुछ लिपिक पर्यवेक्षक हैं, तो अभी हमने आपको क्या बताया था कि जब सभी लिपिक पर्यवेक्षक हैं तो कुछ भाग भी लिपिक पर्यवेक्षक होगा, तो ये बात सही हो जाएगी। अब कह रहा कुछ प्रबंधन लिपिक हैं, तो कुछ प्रबंधन लिपिक हैं, हाँ ये बात सही हो जाएगी, क्योंकि बड़ा पार्ट है ये छोटा पार्ट है, कुछ में लग गया इसलिए ये बात सही सत्य हो जाएगी। कह रहा सभी अधीक्षक लिपिक हैं, तो ये बात भी गलत हो जाएगी। देखिए अधीक्षक का भी भाग बड़ा है और लिपिक का भाग छोटा है, इसलिए सारे अधीक्षक लिपिक हो नहीं सकते, इसलिए ये बात भी गलत हो जाएगी। तो इसके कौन कौन से निष्कर्ष सही हैं, दूसरा और तीसरा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की कि कुछ टैबलेट जग है, तो चलिए इसका चित्र देखते हैं कैसे बनता है। कि कुछ टैबलेट जो हैं जग हैं। तो ये भाग देखिए कुछ टैबलेट का जग है, कुछ जग मटके हैं, सभी मटके प्लेटें हैं। तो सभी जो मटके हैं वो क्या हैं, प्लेटें हैं। ठीक है, तो ये बन गया चित्र इसका। अब कैसे सॉल्व करेंगे इसके निष्कर्ष को देखें कि कुछ प्लेटें जग हैं। देखिए ये कुछ प्लेटें जग हैं, तो ये देखिए प्लेटों का ये जो भाग है वो जग में आ रहा है, इसलिए ये बात ये बात सत्य हो जाएगी, इसकी सही है। अगला निष्कर्ष देखो कि कुछ मटके टैबलेट हैं। तो देखिए मटके के पार्ट ये है और टैबलेट इधर है, तो कोई रिलेशन इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है। देखिए दूर दूर का रिलेशन नहीं है, इसलिए इसमें ये बात जो है गलत हो जाएगी। अगला निष्कर्ष क्या है कि कुछ प्लेटें टैबलेट हैं। तो देखिए ये प्लेटें हैं और ये टैबलेट हैं, तो इनका इनके बीच में भी कोई निष्कर्ष क्या है कथन नहीं दिया गया या इनके बीच में कोई भी संबंध नहीं दिया गया, इसलिए ये भी बात गलत हो जाएगी। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि सभी कुर्सियाँ रिंग हैं। तो पहले इसका चित्र बना लीजिए। सभी कुर्सियाँ रिंग हैं, कुछ रिंग छड़ियाँ हैं। ठीक है, ये पार्ट। सभी छड़ियाँ शाखाएँ शाखाएँ, ठीक है। अब देखिए निष्कर्ष क्या है कि कुछ शाखाएँ कुर्सियाँ हैं, कुछ शाखाएँ कुर्सियाँ हैं, तो इनके और इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं, देखिए दूर दूर तक, तो इसलिए ये वाला जो है गलत हो जाएगा। अगला निष्कर्ष है कि कुछ शाखाएँ रिंग हैं। तो देखिए कुछ शाखाएँ रिंग हैं, देखिए ये जो पार्ट दिख रहा है आपको जो छड़ियों के अंदर भी आ रहा है और शाखाओं का भी है, तो ये रिंग है। तो देखिए कुछ पार्ट क्या है शाखाओं का रिंग में आ रहा है, इसलिए ये वाला बात जो है सही हो जाएगी। कुछ छड़ियाँ कुर्सियाँ हैं, तो ये देखिए छड़ियाँ यहाँ पे कुर्सियाँ यहाँ, इनके बीच में भी कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए ये बात गलत हो जाएगी। तो इसमें देखिए इसमें पहला निष्कर्ष सही है, इसमें दूसरा निष्कर्ष सही है। तो आपको समझ में आया होगा कि ये कैसे सॉल्व करना। देखिए सारा खेल चित्र का है, तो ये इस पर आप बहुत प्रैक्टिस कीजिए। आपके पास जो बुक हो उससे सवाल लगा के देखिए आपसे हो रहा है कि नहीं। मैं इसका सेकंड पार्ट लेके जल्दी आऊँगा और आप डेली प्रैक्टिस करते रहिए। जैसा कि आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम पास में आ गया है, इसलिए आप प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.